दोस्तों आज की वीडियो काफी कम मालकी होने वाली है, आपके लिए रियल टाइम क्यूरी के उपर यह हम शेल्यूशन देने जा रहे हैं, जैसे आप मैजिकल लुक अप भी बोल सकते हैं, वाकई में इसी जो बोला जाता है उसका नाम है फजी लुक अप, तो इस तरह के में उसकी एक प्रोड़क्ट की क्या प्राइज है, अभी क्वांटिटी को आप इगनोर कर दो, तो यह प्राइज है, अब आपके पास एक नया डेटा मेल से आता है, कि आप अपने मास्टर शीट में अप्डेटिड प्राइस अप्डेट कर लो, और जो नय प्रोड़क्ट एड हुए है, वो भी एड कर लो, तो अगर आप देखो यहाँ पे 12 CT Colored Chalk लिखा है, दिख रहा है आपको यहाँ पे, अगर आप अपडेटिड डेटा में जाएंगे तो यही पे स्पेलिंग वही है, मतलब प्रोड़क्ट वही है, लेकिन आप देखो Colored Chalk 12 CT स्टैप से त यहाँ पे देखो 16 CT Washable है ना, और बीच में Space है, लेकिन यहाँ पे तो Space नहीं है, है कि नहीं, अब जैसे यहाँ अपडेटिड में देखो एक प्रोड़क्ट है Journal Set 3C 4Z, और यहाँ पे देखोगे अगर आप तो यहाँ पे देखो 3C 4G, यह देखो 3C 4G Butterfly Deluxe Journal Set, और यहाँ पे देखो क्या लिखा, Journal Set 3C 4G Butterfly Deluxe यहीं प्रोड़क्ट का नाम है, लेकिन इस तरह की situation में आप कैसे look up करेंगे आई जानते हैं, सबसे पहले आपको क्या करना है, अगर आप चैनल पे नए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना, क्यों आपको वहाँ problem face नहीं करनी पड़ेगी, इंटर्विव देने जाएंगे तो problem face नहीं करनी पड़ेगी, उस लेवल पे यहाँ पे सिखाया जाता है, तो बिल आइकन प्रेस कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बिल आइकन प्रेस कर लेना, आप आगे बढ़ते हैं बिना time waste करते हुए, तो यहाँ पे हमारा आपने देख लिए, सबसे पहला काम होगा, control T करके या छोड़ो, master sheet है, data tab पे जाएंगे, और यहाँ get data पे from other source में, from table, ranges को select करेंगे, my table, hazard or just क्या करेंगे, okay, तो यह power query editor के window में open होके आ जाएगा, उसके बाद just यहाँ क्या अभी master data में, और only create connection इस पे चेक करना, और okay, उसके बाद updated table, updated data पे जाएंगे, और same process इसके लिए भी वही कर लेंगे, from other source, from table range, okay, और इसको भी close and load to में कर लेंगे, only create connection, just, इतना कर लिया, चली, आगे बढ़ते हैं, उसके बाद फिर से data type में जाएंगे, get data में जाएंगे combine queries में जाएंगे, और यहां merge queries select करेंगे, merge, इसको select करना है, और यहां पर table 1, क्योंकि table 1 के data को, table 1 मेरा कौन सा है, master वाला है, क्योंकि master वाला को पहले मैंने किया था, और table 2 हमारा जो है, वो updated, तो master 1 के data को match कराना है, updated यानि table 2 से, और वहां से उसके against में value price लेकर update करना है, तो table 1 क्या product, दोनों में common क्या है, हमारा product name ही है, उसके बाद यहां table 2, क्योंकि देखो, जब भी हम look up, कोई सा भी look up करते है, कोई एक common field होना चाहिए, otherwise यह possible नहीं है, look up करना, तो यहां हमारा common field product name है, दोनों को selection कर लिया, लेकिन इसमें challenge क्या है, कि यहां spelling कुछ और है, य extra space है, जैसे we look up लगाते थे, तो वहां पर trim लगा के space दूर करते थे, लेकिन यह तो sequence ही आगे पीछे है, तो अभी जैसे ही मैंने space selection किया, तो यहां पर देखो, क्या लिखा, the selection matches 15 of 20 rows, यानि 15 data इसका match किया, table 1 का, किस से, table 2 से, यानि updated वाले से, तो 15 match किया, तो 15 का ही आए, यह भी तो होना चाहिए न, तब इस तरह के situation में आप देखो, क्या करने वाले है, ध्यान से सबना, उससे पहले आगे बढ़े हम आपको बते, हमने आपके लिए course design किया, जबज़स course है, पहले इसके भारे में बताता हूं, आपको google chrome पे जाना है, lmecs.courses.store, यह आपको type कर करना है, just open कर ले, यह आप हमारे app को download कर सकते है, app का लिए description में दिया गया है, बायो में दिया गया है, तो यह आप google chrome पे जाके website open कर सकते है, तो यह आपको सामने देखो, बहुत सारे course है, power bi है, basic to advanced excel with array mastery, अब यह array mastery मेरा unique course है, कहीं भी single content नहीं available है, ना कोई सिखा रहा है, यह आपकी help करेगा excel में master बनने में, मतलब जिससे आप अपनी query खुद fix करने लगेंगे, कोई भी interview खुद crack करने लगेंगे, यह मेरी guarantee है, अगर अच्छे से आपने सीखा, अब इसमें बात आती support हम क्या करते है, lifetime course का access है, lifetime support आपको मिलेगा जहां आप अपने course के doubt और personal doubt instant solve कर सकते हैं, और आपको यह service lifetime मिलने वाली और MIS executive से related data analysis से related real time question भी दिये गए है, जिससे आपको सीखे confidence आने वाला है, आपको ऐसा लगेगा कि आप कहीं बैट के सीख रहे हैं, तो यह सारी services मिलती है, आप course को laptop पे भी access कर सकते हैं, इसी तरह हमारे सारे course में यह service आपको मिल मिलने वाली है, right, Power BI है, Power Query है, Advanced Excel है, बहुत सारे courses आपको दिये गाए, आप check out कर सकते हैं, तो इतना जब हमने कर लिया यहाँ पे, right, अब हम दोनों को selection किया, अब यहाँ पे है कि use fuzzy matching, इस पर just tick करना है, जैसे ही हमने tick किया, आप देखो 20 of 20 rows from the first table, यानि first table से, यह जो table का data जो second table से match करा था, सारे का सारे data match कर गए, ठीक है, और just okay करते हैं, अब आप यहाँ को आपको इस पर click करना है, और अब क्या कि इस पर untick कर दो, नहीं तो column का name change हो जाए, right, use original column name as prefix, तो use कर सकते हो, otherwise untick कर दो, अब मुझे चाहिए क्या पूरा तो नहीं चाहिए, मुझे सि ट्वेल सीटी, कलर चॉक, प्राइस था, 227, अब डेटेड़ वाला, 32, अई चेक कर लेते हैं, कलर चॉक, ट्वेल सीटी, 32, अई चेक करते हैं, मर्ज में, यह 242 था, यह 42, अई यह देखो, यह जो gap था, लेकिन यहाँ पे मेरा gap, यहाँ पे, अब डेटेड़ वाले में, देखो, gap नहीं है, लेकिन मर्ज, यहाँ पे, master में gap था, फिर भी यह match करके, देखो, result लेकर आ गया, इस तरह जितने भी text हुए, तो देखा, आपने कैसे match करके, लेकर आया, तो उमीद आपको जिरिए depth में सिखा दी है, और उमीद है, अगर आप अपने career में boost करना चाते ह सपोर्ट चाते हैं, कोई सपोर्ट करे हमें, हमारे काम में, वर्क में, जिससे हमें एक proper guidance मिलें, तो course को जोइन कर सकते हैं, मिलते हैं next video में, जैए